Hello friends, welcome to aliscience. हम पढ़ रहे थे janan swasthya, reproductive health के बारे में। आज का अपना टॉपिक होगा गर्भ निरोधक उपाय, contraceptive methods. सबसे पहले ये क्या चीज़ें हैं, यानी ऐसे उपाय जिनसे गर्भ धारण न हो पाए, ठीक है, यानी जो फिटस है वो नहीं बन पाए, प्रेगनेंसी न हो पाए, उसको रोकने के लिए कौन कौन से मेथड काम में लिए जा सकते हैं उसके बारे में हम जानेंगे। तो देखिए, इसका एक ही मेथड है कि जो हमारे पास मेल युग्मक है, यानी जो शुक्राणु है, जिनको हम कहते हैं स्पर्म, और फीमेल गैमेट यानी अंडाणु जो होते हैं, ओवम जिसको हम कहते हैं, ये स्पर्म और ओवम की सेल आपस में फ्यूज़ होती है, आपस में जुड़ती है और जुड़कर क्या करती है, ये टू एन जाइगोट बनाती है, ठीक है, टू एन जाइगोट बनाती है, जिसको हम कहते हैं युग्मनज बनाती है। फिर इस युग्मनज से पूरा विकास होगा और उसके बाद में ही ये गर्भ बनाएगा, ठीक है, फिटस बनेगा। अब क्या है कि अगर ये जो प्रक्रिया है, यहाँ पर हम इसको क्या कहते हैं, निषेचन कहते हैं इसको, इनके जोड़ने को हम क्या कहते हैं, निषेचन, फर्टिलाइजेशन कहलाएगी ये प्रोसेस। तो ऐसी कंडीशन हो जाए कि जो स्पर्म है या जो ओवम है ये आपस में फ्यूज ही नहीं हो पाए, एक तरीका तो ये है कि इनको आपस में मिलने से ही रोक दिया जाए, तो इससे क्या नहीं होगा, इससे गर्भ का निर्माण नहीं होगा, गर्भधारण नहीं होगा, प्रेगनेंसी नहीं आएगी। दूसरा क्या हो जाएगा, दूसरा ये है कि ये जो जाइगोट है ना, ये डेवलप होता है गर्भ के रूप में, यानी फिटस के रूप में, बेबी के रूप में ये डेवलप होगा। तो अगर ऐसा हो जाए कि ये डेवलप ही नहीं हो, ठीक है, युग्मनज है, ये जाइगोट है, ये डेवलप ही नहीं हो, तो हमें ये दो तरीकों पर अगर स्टॉप लगा देते हैं तो इससे क्या हो जाएगा, गर्भधारण नहीं होगा, प्रेग्नेंट नहीं होंगे। अब इनको रोकने के लिए जो विधियाँ अपनाई जाती है, तो उसमें दो विधियाँ अपनाई जाएगी। पहली, पहले कहलाएगी प्राकृतिक विधियाँ, यानी हम इसमें कोई भी चीज़ ऐसी उपकरण काम में नहीं लेंगे, बाहरी कोई साधन काम में नहीं लेते, प्राकृतिक मेथड जिसको हम बोल देते हैं Natural methods, ठीक है, Natural methods, प्राकृतिक विधियाँ। अब ये कौन कौन से होते हैं उसके बारे में जान लेते हैं। तो इसमें जो सबसे पहला होता है उसको हम कहते हैं आवधिक संयम, आवधिक संयम, ठीक है, या हम उसको बोल देते हैं पेरियोडिक एब्स्टिनेंस, ठीक है, पीरियोडिक एब्स्टिनेंस उसको हम कह देंगे, आवधिक संयम उसको कहा जाता है। अभी आवधिक संयम या पीरियोडिक एब्स्टिनेंस क्या होता है, हाँ, इसको एक और नाम बोला जाता है, याद रखना है, इसको रिदम विधि भी कहते हैं, ठीक है, रिदम विधि, rhythm method भी इसको हम कहेंगे, ठीक है। अब ये मेथड क्या होता है, आवधिक संयम क्या होता है, तो देखो इसको नाम से पता चल रहा है, आवधिक यानी अवधि, एक स्पेसिफिक पीरियड, यानी कोई टाइम पीरियड होगा, कोई अवधि होगी, ठीक है। कौन सी अवधि होती है, तो दसवें ले दसवें से लेकर चौदहवें, सॉरी चौदहवें नहीं, सत्रहवें दिन। अब क्वेश्चन बन गया ये कौन से दिन, जो आर्तव चक्कर होता है, ठीक है, आर्तव चक्कर यानी जिसको हम कहते हैं मेंस्ट्रुअल साइकिल। अब मेंस्ट्रुअल साइकिल क्या होता है, ये मैंने आपको पिछले वीडियो में, पिछले चैप्टर में पढ़ाया हुआ है। अगर ये वीडियो नहीं देखा हुआ, पता नहीं है, तो आप पहले वीडियो देखें, उसके बाद में ये समझ में आपको आएगा। तो आर्तव चक्कर है ना, उसमें क्या होता है, मेंस्ट्रुअल साइकिल में क्या होता है, जब फोर्टीन्थ डे होता है यानी चौदहवां दिन होता है, इस चौदहवें दिन में क्या होता है, एक प्रोसेस है जिसका नाम होता है अंडोत्सर्ग, ठीक है, अंडोत्सर्ग या हम उसको कहते हैं ओव्यूलेशन, ठीक है, अंडोत्सर्ग या ओव्यूलेशन कहते हैं। अब इस दिन में क्या होता है कि अगर ओव्यूलेशन हो रहा है तो सत्रहवें से दसवें से सत्रहवें दिन के बीच में क्या होता है, जो निषेचन की जो है ना प्रक्रिया बहुत ज़्यादा होगी, यानी निषेचन होने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा है, ठीक है। यानी हम क्या कह देंगे कि हमारे पास जैसे ये फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, उसका मैं डायग्राम सिंपल सा रफ सा ड्रॉ कर देता हूँ ताकि आपको डायग्राम से इजीली समझ में आ जाए। हम क्या कर रहे थे, यहाँ से जो ओवम निकलता है वो यहाँ पर आ जाता है। इस प्रोसेस को हम कहते हैं अंडोत्सर्ग ओव्यूलेशन। ये कब होता है, ये चौदहवें दिन होता है। फिर ये अंडोत्सर्ग है, ये जो अंडा है यानी जो ओवम है ये यहाँ पहुँच जाएगा, ठीक है। इधर से क्या होता है, स्पर्म है ये यहाँ पर पहुँचता है, ठीक है, इधर से ऐसे स्पर्म पहुँचेगा। तो अगर क्या होता है, चौदहवें दिन ये निकलता है, तो दसवें दिन से और चौदहवें दिन के बीच में अगर जो रिलेशनशिप ना बनाए जाए, संबंध नहीं बनाए जाए, ठीक है, तो उसमें क्या किया जाए, संयम रखा जाए, ठीक है, खुद पे कंट्रोल किया जाए, तो उस समय क्या होगा, यहाँ से स्पर्म है जो शुक्राणु है वो यहाँ तक यहाँ पर नहीं आएंगे। अब यहाँ नहीं आएंगे तो इसका मतलब यहाँ पर निषेचन नहीं हो पाए। नाइन्थ डे है, एट्थ डे है या उससे पहले के टाइम पे, तो उसमें क्या होता है कि स्पर्म है ये यहाँ तक पहुँच जाएंगे, ठीक है, यहाँ तक पहुँच जाएंगे, तो यहाँ पर पहुँचेंगे तो वो वेट करेंगे, तो यहाँ से तो ओवम आया ही नहीं है, तो ये फिर स्पर्म अपने आप डिस्ट्रॉय भी हो जाते हैं, उनकी लाइफ स्पेन इतनी ज़्यादा नहीं रहती, यानी जीवन अवधि उतनी ज़्यादा नहीं रहती, वो काफ़ी लंबे तक नहीं रह सकते। तो अगर उसके बाद में है, सत्रहवें दिन के बाद में, जैसे मान लेते हैं अठारहवें दिन, उन्नीसवें दिन, बीसवें दिन, इस तरह अगर उसमें भी रिलेशनशिप हो तो उसमें भी क्या होगा, स्पर्म अगर यहाँ पर पहुँच भी जाएंगे तो ये ओवम उनके काम का नहीं रहेगा। तो दसवें से सत्रहवें दिन के मध्य क्या हो, रिलेशनशिप नहीं हो, कंट्रोल किया जाए, तो ये क्या हो जाएगा, आवधिक संयम या रिदम विधि इसको हम कह देंगे। कंप्लीट। ओके, तो पहली विधि होगी आवधिक संयम, प्राकृतिक विधि की बात कर रहे हैं उसमें। अब सेकेंड जो प्राकृतिक विधि होती है उसका नाम होता है बाह्य स्खलन, बाह्य स्खलन, ठीक है, जिसको हम कहते हैं coitus Interruptus, coitus Interruptus या विथड्रोवल भी हम कह सकते हैं इसको, विथड्रोवल। अब ये देखो क्या है, ये होता है कि जब रिलेशनशिप होती है उस दौरान जब वीर्यसेचन हो रहा है, इनसेमिनेशन होता है, क्या प्रक्रिया हो रही है, वीर्यसेचन की जो प्रक्रिया होती है जिसको हम बोलते हैं सेमिनेशन हो रहा है, तो उस दौरान क्या किया जाए कि जो स्पर्म है वो यहाँ पर जेनिटल ट्रैक है उसके अंदर नहीं डाला जाए, यानी जनन मार्ग है उसके अंदर स्पर्म न डालकर उनको बाहर ही निष्कासित कर दिया जाता है, बाह्य स्खलन उसको कहते हैं। अब जब स्पर्म यहाँ नहीं पहुँचेंगे, ये बाहर ही रह गए, तो यहाँ से स्पर्म है ये ओवम के पास पहुँचेंगे नहीं, यानी जो शुक्राणु है ये अंडाणु तक पहुँचेंगे नहीं। अब अंडाणु तक नहीं पहुँचेंगे तो निषेचन नहीं होगा, निषेचन नहीं होगा तो गर्भधारण नहीं होगा, प्रेगनेंटी प्रेगनेंसी नहीं आएगी। कंप्लीट है। ओके, तो अब हम इसमें जान लेते हैं कि थर्ड विधि मेथड क्या है, तीसरी विधि क्या है। तो तीसरी विधि जो होती है प्राकृतिक विधि के अंदर ही है, उसको हम कहते हैं स्तनपान अनातर्व, स्तनपान अनातर्व, ठीक है। या हम इसको नाम देते हैं lactational amenorrhea, ठीक है, lactational amenorrhea. अब ये क्या चीज़ होता है वो समझे तो देखिए, स्तनपान कराते रहने से, यानी जो ब्रेस्ट फीडिंग है, बच्चों को स्तनपान करवाते हैं, यानी ब्रेस्ट फीडिंग है, ठीक है, ये करवाते रहने से क्या होगा, ये करवाते रहने से ऑक्सीटोसिन हार्मोन ज़्यादा रिलीज होता है। ऑक्सीटोसिन हार्मोन ज़्यादा रिलीज होने से क्या होगा कि जो एफएसएच हार्मोन है, एलएच हार्मोन है, उनके लिए नेगेटिव फीडबैक यानी जो ऋणात्मक फीडबैक भेजा जाएगा। अब ये क्या करेगा, ये ना एफएसएच और एलएच को सिक्रेट नहीं होने देगा, यानी एफएसएच एलएच कम निकलेगा। अगर ये कम निकलेगा तो इसके दौरान क्या होगा, अंडाणु का निर्माण नहीं हो पाता है, जो ओवम है ये नहीं बन पाता है, तो ओवम नहीं बनेगा। तो अगर कितना भी शुक्राणु है ये इनके पास यहाँ पहुँच जाए, ओवम ही नहीं है तो निषेचन नहीं होगा, निषेचन नहीं होगा तो जायगोट नहीं बनेगा, गर्भधारण नहीं होगा, ठीक है, यानी प्रेग्नेंट नहीं हो पाएंगे। तो ये जो प्रोसेस है इसको हम क्या कहते हैं, स्तनपान अनातर्व है, lactational amenorrhea कहा जाता है, ठीक है। इसमें स्तन जो आर्तव चक्कर होता है, मेंस्ट्रुअल साइकिल है, ये शुरू ही नहीं होता उनके अंदर। कारण क्या है, स्तनपान कराते रहने से ऑक्सीटोसिन हार्मोन ज़्यादा सिक्रेट होता है और ये ज़्यादा सिक्रेशन रहेगा तो ये एफएसएच और एलएच को सेक्रेट नहीं होने देगा। एफएसएच हार्मोन और एलएच हार्मोन, फोलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, और दूसरा होता है एलएच हार्मोन, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन। अब ये दोनों हार्मोन क्या होते हैं ये पिछले वीडियो में आप जान चुके हैं, पिछले वीडियो में नहीं सॉरी पिछले चैप्टर में आप जान चुके हैं, थर्ड चैप्टर में हमने पढ़ लिया था ये। तो एफएसएच और एलएच हार्मोन को कम निकले निकलने देगा, कौन सा हार्मोन, ऑक्सीटोसिन। तो इसकी वजह से उनमें अंडाणु नहीं बनेगा, अब अंडाणु नहीं बनेगा निषेचन नहीं हो पाएगा, कंप्लीट है। तो इस प्रकार इससे बचा जा सकता है। तो तीसरी विधि होगी हमारे पास स्तनपान अनातर्व, lactational amenorrhea. तो देखिए इसको हम वापस टुकड़े करके देखते हैं, नाम ऐसे क्यों दिया गया है। लेक्ट जहाँ पर भी आपको एक डिक्शनरी में लिख लें आपको बहुत जगह काम आएगा। लेक्ट का मतलब होता है मिल्क, दूध।
दूध से संबंधित जो भी चीज़ें हैं होती है उसके लिए हम लेक्ट वर्ड काम में लेते हैं। फॉर एग्जांपल लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया, दूध में जो दूध से दही बनाने वाला जो बैक्टीरिया है। इनके अलावा लैक्टोज एक कार्बोहाइड्रेट का नाम है जो मिलती है किसके अंदर, दूध के अंदर पाई जाती है। लैक्टोज सबसे फीकी यानी कम मीठी कार्बोहाइड्रेट होती है ये। तो लेक्ट नाम का मतलब होता है दूध, तो लैक्टेशनल तो हो गया। एमेनोरिया नाम क्यों दिया गया? ए का मतलब यहाँ पर है एब्सेंट यानी अनुपस्थित होना, ठीक है। मेन जो है एम ई एन, मेन का मतलब होता है यहाँ पर मेंस्ट्रुअल, मेंस्ट्रुअल यानी आर्तव चक्कर, मेंस्ट्रुअल साइकिल। और रिया का मतलब होता है, मैंने जैसे गोनो, आगे हम पढ़ेंगे गोनोरिया, तो उसमें भी ये वर्ड आएगा। रिया का मतलब होता है स्राव होना किसी चीज़ का, टू फ्लो हम कह सकते हैं। तो आर्तव चक्कर में क्या होता है, ब्लड फ्लो, ब्लड का स्राव होता है, स्राव होता है, तो उसको हम कहते हैं रिया वर्ड का में लेते हैं उसके लिए। तो इसकी वजह से क्या होता है, मेंस्ट्रुअल साइकिल शुरू ही नहीं होगा। तो ये तीन विधियाँ हो गई हमारे पास प्राकृतिक विधियों के अंदर। आवधिक संयम या रिदम विधि कहते हैं, दूसरा है बाह्य स्खलन और स्तनपान अनातर। लेकिन ये ज़्यादा उपयोगी नहीं होती। इसका याद रखना है कि ये छः माह तक ही कारगर है, छः माह के बाद में ये कारगर नहीं हो पाती। तो ये विधियाँ तो अच्छी तो है, क्यों अच्छी है कि इनके साइड इफ़ेक्ट नहीं है, नेचुरल विधियाँ हैं और इसमें जो प्राइवेसी है वो भी बनी रहती है, किसी को पता भी नहीं चलता, ठीक है। तो ये तीनों में प्राइवेसी बनी रहती है, नेचुरल विधि है, ठीक है, और इनके कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होते, तीनों अच्छी विधियाँ। लेकिन इनमें ड्रॉबैक है, यानी इनकी कमी क्या है, तो इनकी कमी ये होती है कि जो आवधिक संयम है, कभी-कभी क्या होता है, मान लो टेंथ डे से पहले नाइन्थ डे तक मान लो रिलेशनशिप हुआ और जो स्पर्म यहाँ निकल के आ गए तो ये यहाँ तक पहुँच गए और इंतज़ार कर रहे हैं अंडाणु का, और जैसे ही ओवम आया और ओवम आते ही क्या हो गया, ये फर्टिलाइजेशन करे, यानी स्पर्म मरे नहीं, तो इनके फेल होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होती है। बाह्य स्खलन में हमने क्या कहा था कि बाहर ही शुक्राणु निकाल दे, और कभी-कभी क्या होता है कि ऐसा नहीं हो पाता, तो वहाँ से फिर जो गर्भधारण है वो हो सकता है, तो उसे नहीं बचा जा सकता। तो ये तीनों के तीनों ड्रॉबैक है, ये इनका यही है। वैसे तो लाभ इनका ये है कि ये प्राकृतिक है तो इनके कोई साइड इफेक्ट नहीं होते, लेकिन इनका जो हानि ये है कि ये ज़्यादा कारगर नहीं होते। पर भी हम इतना स्टडी करेंगे, अगले वीडियो में जानेंगे कि कृत्रिम विधियाँ कौन-कौन सी है उनके बारे में।